आज हम test networks in ethereum का अभ्यास करने वाले हैं। सबसे पहले तो हमें यह समझने की जरूरत है कि टेस्ट नेटवर्क का मतलब क्या होता है। लेट्स से फॉर एग्जांपल मुझे तुम्हें यह समझाना है कि ईथर्स तुम कैसे ट्रांसफर कर सकते हो, बट मेरे पास ईथर्स है ही नहीं, तो उस केस में अलग-अलग Test Networks होता है। लेट्स से फॉर एग्जांपल उन Test Networks में से किसी एक टेस्ट नेटवर्क को अगर मैंने पिकअप किया तो उस टेस्ट नेटवर्क से मैं कुछ ईथर्स ले सकता हूँ फॉर टेस्टिंग पर्पसेस, और इन ईथर्स को बस टेस्टिंग पर्पसेस के लिए ही लिया जाता है। और फिर मैं तुम्हें समझा सकता हूँ कि ईथर्स कैसे ट्रांसफर किए जाते हैं। और ये जो ईथर्स मैं ले रहा हूँ from the test network for testing purposes, in ethers की कोई एक्चुअल मार्केट वैल्यू होती ही नहीं है, और इसलिए these ethers are taken from these test networks for testing purposes only, right. अब ये जो अलग-अलग Test Networks है, वैसे तो ये बहुत सारे अलग-अलग Test Networks होते हैं, बट इन Test Networks में से कुछ मेन मेन या कुछ फेमस फेमस Test Networks का आज हम अभ्यास करेंगे। तो सबसे पहला test network is Ropsten. Ropsten जो है वो अपने कंसेंसस एल्गोरिथम के लिए प्रूफ ऑफ वर्क का इस्तेमाल करता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट ये कहता है कि Ropsten one of the most popular test networks में से एक है। और तीसरा पॉइंट ये कहता है कि डेवलपर्स जो होता है वो Ropsten का इस्तेमाल करता है to test smart contracts and application. Now the next test network is Kovan. Kovan जो है वो अपने कंसेंसस एल्गोरिथम के लिए प्रूफ ऑफ अथॉरिटी का इस्तेमाल करता है। मैंने तुम लोग को बोला था मेरे कंसेंसस के lecture के अंदर कि कंसेंसस का मतलब क्या होता है। मैंने तुम लोग को बोला था कि कंसेंसस के अलग-अलग प्रोटोकॉल्स भी होता है, proof of work, proof of authority, proof of elapsed time, proof of burn, proof of stake वगैरह वगैरह वगैरह। तो proof of authority is a consensus protocol. तो वहाँ से देख लो कि कंसेंसस का मतलब क्या होता है। बट बेसिकली जो Kovan होता है वो अपने कंसेंसस एल्गोरिथम के लिए प्रूफ ऑफ अथॉरिटी का इस्तेमाल करता है। Okay, you need to check out that lecture if you want to know about more about consensus, right. Second point ये कहता है कि जिस टीम ने Kovan को बनाया था उस टीम का नाम है पैरिटी। तीसरा पॉइंट ये कहता है कि जो Kovan है that is very easy to use. और चौथा पॉइंट ये कहता है कि जो Kovan है उसके अंदर अगर तुम्हें ईथर्स चाहिए तो तुम्हें ईथर्स रिक्वेस्ट करने पड़ता है। अब ईथर्स रिक्वेस्ट करने पड़ते हैं, इसका मतलब क्या है या ईथर्स को कैसे रिक्वेस्ट किया जाता है वो मैं तुम लोग को बाद में बताऊंगा, इसी lecture में टेंशन ना लो, ठीक है। Now the next test network is Rinkeby. अब जिस टीम ने Rinkeby को डेवलप किया था उस टीम का नाम है गिथ। सेकेंड पॉइंट ये कहता है कि जो Rinkeby है वो as compare to Ropsten it is more resistant to spam attacks. अब तीसरा पॉइंट ये कहता है कि Rinkeby के रिलायबिलिटी एंड सिक्योरिटी फीचर्स के वजह से जो भी प्रोजेक्ट्स Ethereum से रिलेटेड होता है उन प्रोजेक्ट्स को टेस्ट करने के लिए Rinkeby का इस्तेमाल किया जाता है।
जो चौथा पॉइंट है वो ये कहता है कि इसके अंदर भी अगर तुम्हें ईथर्स चाहिए तो ईथर्स तुम्हें रिक्वेस्ट करने पड़ते हैं। अब तुम्हारे मन में सवाल आ रहा होगा कि यहाँ पे और यहाँ पे अगर तुम्हें ईथर्स चाहिए तो तुम्हें ईथर्स रिक्वेस्ट करने पड़ते हैं, तो ईथर्स रिक्वेस्ट कैसे करता है या what do you mean by ethers request करने पड़ते हैं। देखो सबसे पहले तुम्हें ये समझने की जरूरत है कि मेटामास्क का मतलब क्या होता है। देखो मैंने तुम लोग को बोला था कि इन टेस्ट नेटवर्क से हम ईथर्स लेते हैं, बट ईथर्स कहाँ पे लेते हैं? हमारे मेटामास्क अकाउंट में ही लेते हैं। और मेटामास्क अकाउंट के अंदर हमारे ओरिजिनल ईथर्स भी होते हैं अगर है तो, ठीक है। तो मेटामास्क मतलब बेसिकली ये। अब अगर तुम्हें Rinkeby और Kovan से ईथर्स चाहिए तो तुम्हें रिक्वेस्ट करना पड़ता है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि तुम्हें क्या करना पड़ता है, इनका एक प्रोसेस होता है जिसको अगर तुमने फॉलो कर लिया तो जितने तुम्हें ईथर्स चाहिए इनसे तो तुम ले सकते हो according to the options they provide you. अब वो प्रोसेस क्या है, देखो जो भी तुम्हारा मेटामास्क अकाउंट है उस मेटामास्क अकाउंट का जो अकाउंट लाइक अकाउंट नंबर होता है उस अकाउंट नंबर को तुम्हें कॉपी करके ट्वीट करना पड़ता है या फेसबुक में पोस्ट करना पड़ता है। ट्वीट करने के बाद या पोस्ट करने के बाद, लेट्स से फॉर एग्जांपल तुमने ट्वीट किया तो ट्वीट करने के बाद जो तुम्हारा पोस्ट बनेगा उस अकाउंट नंबर के साथ, उस पोस्ट का जो लिंक है वो कॉपी करके इनके इनके वेबसाइट पे तुम्हें पेस्ट करना पड़ता है। और उसके बाद जितने भी तुमने ईथर्स रिक्वेस्ट किए हैं इनसे according to the options they provided you, उतने ईथर्स तुम्हारे मेटामास्क के अकाउंट के अंदर तुम्हें मिल जाएंगे। तो ईथर्स रिक्वेस्ट करने का मतलब ये होता है और ये हमारे अलग-अलग टेस्ट नेटवर्क्स है। Thank you so much.